क्यों सब्सक्राइब करे Mona away the प्रेवाद बेल आइकन प्रेस करना ताकि आप मेरे बिगे सब्सक्रिक पहने और सब्सक्रिक जल्द इने लेग्स के प्लीज सब्सक्राइब मैं एक गुलाम आया इसता से पहले इदर देख रहा है कुछ देख को नहीं रहा है एक सब्सक्राइब में बैठा और बैठ करके उसने हाथों को उठाया और पाले वाले मैं जिसका गुलाम मैं जिसका गुलाम मेरे मौला का वास्ता तो उसकी खातेश पाली बरसा बारिश कर देख और बारिश होने लगे और दीरे जूटा वो चलने लगा आभी कहता है कि मैंने जब देखा कि उसने जैसे दुर्वात कि और वो आहिस्ता सूठा और चलने लगा तो मैंने वोच्ता ताक्ट किया पीछा कि देखों जी कहां जारा कौन है कि जिसकी एक बात पर अल्ला ने फॉनर महमत बरसाना शुट कर दे और इतने लोग दुआ करें कि जी को आया वो बोलना ही हो ताको पिया तो यह देखा कि महां में सज्जाद के घर गया है तो मैं पॉमच गया और मॉला सज्जाद समाझ गया कि मॉला सज्जा जो मांग जो मांगना है मैं अटा करूंगा ताक का गुलाम चाहिए का जिसकी गुलाम को चाहो ले लो गुलामों को देखने लगा का ये गुलाम नहीं चाहिए ये नहीं चाहिए इनमें से कोई नहीं चाहिए वो गुलाम चाहिए जिसके मैंने देखा है कि जिसकी जबान पर वारिष होने लगी जो को कहें देगा वो फ़वर जो है अल्ला और इसकी दुवाओं को पुभूर करता है तो इमाम ने आवाज दे तुम छिपो मात आ जाओ इमाम ने का भाई तुम भी आ जाओ तुम लेने के लिए अब जो गोलाम आया तो इसने कहां यहीं गोलाम है जो अल्ला से कहता है और अध्याद मात बोलती है कि अपनी मवफ़द के लिए उपने बख्षिश के लिए उपने गुनाहों के लिए इससे गुमगा की कह देए कि अल्ला में गुनाहों को माफ कर देए इसे मैं ले की जाना चाहता हूं। उस गोलाम ने आस्मान की तरफ देखा रदय इन्यक वाद किया था शुदाया को मैं तोस्से वादा किया था इद तक जब तक सिंदगी पी रहूँगा इस दर के लाव नहीं चोड़ सकता इमाम सज्जाद के गुलावी नहीं में रहना चाहता हूं पालने वाले आज मुझसे मेरे अगा का घर छूट रहा है को दाया मुझे यहां से दूर नहोने दे अगर एमाम सज्जाद के हां मुझे कहीं बलाना है तो अपने पास भुला ले जहिसिए उसने कि दो आया इस दर के लाव बस तेरा ही दर है अब सुझे अपने पास भुला ले फोण गिरां और मर गया देखिए घौर की आपने दो पस्वीरे हैं एक जो आया है इमाम से घुलाम मांग रहा है तो पूछा कि मौला ये आखी घुलाम कैसा था कहा ये मुस्तजावु दावाद था यादि इसकी द्वाएं फॉर्ण कबूल होती थी द्वाएं इसकी फॉर्ण कबूल जो कह देगा आप जो जानने वाला है एक पहचानने वाला है आया साइस सवाल कर रहा है वो इमाम को जान रहा है अगर जानता नहीं पहचानता भी तो गलाम क्या जूरू है आखा मिलसा नहीं हाहा हाहा है यह जार ना था अब गुलाम से करेखिए खुलाम दुआगे दे लेकिन गुलाम से करेक्र करेकर नेकर गुलाम जानता नहीं था गुलाम पहचानता था जो इमाम को पहचान लेता है, वो मुस्तजाबुंदाबात रहता है तो जब इमाम को हम पहचान देंगे, तो जहान दुनिया हमें पहचानेगी मेरे शीसोगों सज्याद वो इमाम के जिन्होंने जो गम देखा वो गम किसी देना देखा हारीख में कहीं ऐसा नहीं मिलता कि अवलाद अपने माँ को दफन नहीं सके और मनसब इमामात ऐसे वक्त में मनसंबिल रहा है कि जब खुद बिस्तर्क हो मसला पहला मसला जो पूछा जा रहा है तो ऐसे आलम में पूछा जा रहा है जब पहने जब रहा है मनसब इमामत जब इमाम ने अता किया इमाम के बाद इमाम एक लिए भी दुनिया पुछते खुदा सफारी नहीं रहती इमाम कोई न कोई इमाम रहेगा, तो इमाम न जे आमाम न दी, तो एसे आलम में दी, विस्तर पनूए। इमाम जे जी जुब सवाल किया है उसन व्हाँ कि आउमाँ वो तूम न घाए। बुदव कला हिए ए मारे भूम की आई हे वहार चेड़ ऐहा है हॉए। मेरे अजीजों अचब मनज़ था वो, जी वो प्यामत का लमा था जिसके इमाम सज्जाद के भी फरामोश नहीं कर पाते थे, हमेशा तुरत तुरत के रोते थे मौला सज्जाद, आज शहादत की तारीछ जैम अजीजों, इमाम सज्जाद भी अप्तियार हमेशा रोए, आज हूं पसज्जाद कर लोते हैं कि जब देटा ये कहता है, हमारे पांचुए अमाम कहते हैं मेरे मेरे आपों के सामने मेरे बाबा का लाशा दिखाई देती हैं यहीं वज़ा है मेरे अजीजों कि जब इमाम के सामने हद्कड़ी और बेडियों को लाया शिम्र ने और ला करके इमाम को कैदी बनाना चाहता है इमाम मशबूर नहीं होता लेकिन मसलिहत फुदा के लिए इमाम ने हद्कड़ी बेडियों को पहना अजेसी हद्कड़ी बेडियों लाके इसीन करने के लिए आया यहा मूहर्मन को ते माम में हद्कड़ी और बेडियों को देखा इमाम सज्जाद ने शिम्र के छेरे को देखा और अजभ जुम्रा का सिवड जब तक मेरा चचचा बास अता है मेरे चछा के सामने तु हरत कड़ियों को लाता मुझे कैदी बनाता ए शीभ मेरा चछा मारा गया तु अगर मण था मेरे चछा के सामने आके सज्जाद को कैड कर लेता व रात कर उतिया मार दी चछाम दास शिर्फ डियान आये यह चैचा हम केदी हो रहे हैं हाँ जीसों यही वज़ा है कि एमाम सज्जाद जब पहसर रहा हो कि बदिने पहुंचे इमाम सज्जाद से जैसे ही मौम्मदा हनुपिया मिले हैं जैसे ही इमाम सज्जाद को मालूम हुआ कि उनकी चचा आया हुए है हाँ अजीजो मुम्मद अनुपिया ने सिर्द देखा तर रुटे हुए कांपिले को जो वापस आ रहा है और एक चीज मारी में भोश हो गए गुलाम तेजी से दड़ता हुआ इमाम सज्जाद के पास पहुँचा अब हुँच के कहता है कि आप मेरे आखा की जान को बचा ले आपके चचा दुनिया से चले जाएंगे जाए हाँ अजीजो इमाम सज्जाद अपने चचा के सरा कहीं पहुँचे सर पूठाया जानुपे रखा आखा आख खो लिए चचा आपका भतीज़ा है हाँ आजीजों जैसे मौमद आरफिया ने आखा बोली इसके बाद इमाम सज्जाद कहने लगे चचा आप मिसी इसकुटे हुए काफिले को देखा है चचा आप परदाश नगर सके ए चचा मुझसे पोचिए मैंने किस तरीके से कुफे से शाम शाम से मदर्बार यसीद मेरी मा महिन फुप्या नंगे से बाज़ा मदर्बार में किस तरीके से लेके इपनी फुप्यों को गया उसके बाद पहला सवाल करते है मुहमद हरु या बताओ करबला में क्या हुआ कैसे मेरे महिया मां आ ढ़ गया मेरा अबास नगा दाए इमाम से तट आपके ए चचा पहले चचा मालेंगे, चचा के शादे कादेंगे, जब मेरा चचा अबास जिन्दा ना रहा, तो मेरा बाबा शहीद हो गया। हाँ आजीजो, इमाम सज्जाद इसलम को याद किया करते थे, बस मेरा जीजो, दो चार जुम्ले मसाइब के और सुन ले। वलीद ने, वलीद बिन अब्दुलमलिक उसको इमाम का ये गिलिया ये बादत भी बरदाश्ट नहुगा, उसने अमाम सज्जाद को जहर दे दिया। वलीद बिन अब्दुलमलिक ने अमाम को जहर दिया। हाँ जीजो, जहर से अमाम शहीद हो गए, वो धूम से जनाजाग उठा। पुरा मदीना था, उस बीमार अमाम के जनाजे में सब ने शरीक किया। पुरा मदीना शरीक था, वो धूम से जनाजाग उठा। इमाम सज्जाद का लिजा करके दफन कर दिया गया। लेकिन लोग आए, आक कहते हैं इमाम मुहम्मद बाकिर से, कहां आपके बाबा के कब्र के उपर आपके बाबा करनागा वहां पर अपना सर पीट रहा है। इमाम आए, आपके बाद उसके उपर हाथ रखा, उसे ले गए, लेकिन फिर वो भाग कर दे, कब्र पर आया। आगर के सर पीट कर, इमाम की कब्र पे जान दे दी। लोगों ने मदीने वारों ने सवाल किया, मौला आखिर नाका इस तरीके से क्यों कर रहा था। जब इसे लेके जाते थे, घर जाते थे, फिर ये वहाँ से भाग कियाता था। और ये अपने इमाम की कब्र पे जाकर के उसने दम तोड़ दिया। इमाम रोख के कहते हैं, कहत में मालूम है, 22 हज, मेरे बाबा ने इसी नाके पर बैट के किया है। हज करने मेरे बाबा जाते थे, बाए इस हज किया, ता सुनो, मेरे बाबा ने कभी इसे एक ताजियाना नहीं लगाया। कभी भी इस जानओर, के फिरे बाबा ऋस्जादम एक ताजियाना नहीं लगाया। मेरे ऐजशो, इमाम सजजाद की मखुड़ूमियद्य देखिए जिसने कभी जनफ जानओर को एक ताजियाना ना मारा हो। उसकी कुछ पे कितने ताजियाने बर्साए गए, कितने कोडे मारे गए बसे आवारा रख पाजिया, जल्य हुआ एवाई वाई पाजिया ए आदिल बचार मेरे खईय के वफादार मेरे खजिया लंबा करी पहला है लाचार वासुओं मेरे रसंद बन गई वासुओं मेरे रसंद बन गई लाश बेशीर फाटों में है रूह सर्वर किसासों में है रूह सर्वर किसासों में है क्या करे हाई शाहे होदा क्या करे हाई शाहे होदा मेरे बईया के वफादार मेरे खजिया लंदा तेरी पहला है लाचार वासुओं मेरे रसंद बन गई वासुओं मेरे रसंद बन गई वाई शापिर कैदे कसी और बहर देखती रह गई और बहर देखती रह गई चूर जखमों से होकर किया चूर जखमों से होकर किया मेरे वईया के वफादार मेरे खजिया लंदार तेरी पहला है लाचार वासुओं मेरे रसंद बन गई मेरे खाजों मेरे रसंद बन गई शाप्रम मेरे खेले गए है कमर अपनी पगरे हुए है कमर अपनी पगरे हुए तो गम ने अकबर को बुरा सिया तो गम ने अकबर को बुरा किया मेरे वईय के वफादार मेरे खजिया लंदार तेरी बेना है लाचार मेरे खाजों मेरे रसंद बन गई एक रसंद और बारा दले कौत पहने जो आबिद चले तोक पहने जो आबिद चले मेरे वईय के वफादार मेरे खजिया लंदा तेरी बेना है लाचार मेरे वईय के वफादार मेरे खजिया लंदा करे लाचाथ